बड़ी खबर इस वक्त मिल रही है, महायूद के बीच यूकरिन की तरफ से बड़ा दावा किया गया है, रूस के मिसाइल को मार गिराया है, ये यूकरिन ने दावा किया है, रूस के 800 से ज्यादा सैनिक मार गिराये हैं, रूस के साथ हेलिकाप्टर्स वर्स कर दिये हैं, 30 ट ये भी जानकारी युक्रेन की तरफ से दी गए है कि हमारे 137 लोग मारे गए हैं इस फामले में साथी कुछ और जानकारी युक्रेन ने साज़ा किया ये बताया कि रूस के 800 से ज्यादा से निक मार गिराए गए हैं रूस की साथ हेलिकॉप्टर्स ध्वस कर दिये हैं 30 टैंको को तबहा कर दिया है ये इस वक्त की बड़ी खबार वार बेकेंगे इस वक्त हम आपको ये बता रहे हैं युक्रेन की तरफ से ये बड़ा दावा किया गया है इस महा युद्ध के भी रूस की मिसाइल को मार गिराया है युक्रेन ने ये दावा युक्रेन की तरफ से किया गया है और अभी तक अगर यूक्रेन को नुक्सान की बाद जो सामने आ रही है जो दावा यूक्रेन खुद कर रहा है वो यह है कि 137 लोग अभी तक इस हामले में मारे गए है ये दावा अभी यूक्रेन की तरफ से क्या गया है लेकिन आप आपको कुछ तस्वीरे दिखाने जा रहे है यूक्रेन पर रूस के अमले के करीब 24 घंटे होने वाले इन 24 घंटों में यूरोप ही नहीं दुनिया का इतहास बदल गया है कूटनेती बदल गया है और इस बात की संभावना है कि आने वाले समय में यूरोप का भुगोल भी बदल सकता है अमेरिका खुद को दुनिया का एक मात्र सुपर पावर होने का दम भरता है लेकिन रूस ने साबित कर दिया कि असली सुपर पावर कौन है रूस ने अमेरिका की नाक के नीचे पहले यूकरेन के दो हिस्तों को अलग देश की मानता दी और फिर अपनी सेना लेकर यूकरेन पर चड़ाई कर दी अमेरिका देखता रहे गया अमेरिका ब्रिटेन और नाटो की शक्ति शाली सेना है यूकरेन की मदद के लिए एक भी कदम आगे नहीं बढ़ पाई